यह गाना याद है यह है रेश्मी जुल्फों का अंधिरा नगह बढ़ाए जहां तक नजर है चले आए जी हाँ यह कोई आज की ही बात नहीं है दुनिया में हमेशा से ही स्वस्थ वचमकदार बालों की दुनिया ही खूबसूरती का पैमाना रहे हैं दुनिया में सबसे पहले इंसान को जब सौंदरे बोध काये हिसास हुआ तो विख बालों के जरिये ही हुआ और बालों की देखभाल से ही सौंदरे की देखभाल और इसके निखारने का सिलसिला शुरू हुआ सिंधु, सुमेरियन, मेसोपोटामियन आप किसी भी सब्वेदा का नाम लीजिए और वहां के नारी श्रींगार का इतिहास पढ़िये हर जगे बालों की महता के बड़े बड़े आख्यान मिल जाएंगे बालों के आकरशन, उनके ब्रती सजबता और उनकी देखभाल का यह सिलसिला आज भी जारी है आज भी पूरी दुनिया में सबसे ज़ादा बालों की ही केर की जाती है आर्थिक जगत की मशूर वैश्विक पत्रिकाद इकोनमिस के मुताबिक पूरी दुनिया में हर साल 214 बिलियन डॉलर का कारोबार बालों के रखरखाव के लिए होता है बहरा हाल यह लंबा लेक्चर सुनने के बाद तो आप नहीं चाहेंगी कि तूटते बालों के समस्या से घीरी रहें लेकिन हकीकत यही है कि तूटते बालों के समस्या बढ़ती जा रही है बालों के समस्या के कई कारण हैं सवाल है इसका कारण क्या है बालों के तूटने का सबसे सामाने कारण केमिकल यूक्त शेम्पू, हेयर स्टाइल टेकनिक्स, कलरिंग, डाई, ब्लिचिंग, स्ट्रेटनिंग आधी हैं इससे बाल कमजोर पढ़कर तूटने लगते हैं यही नहीं प्रेसिंग वर ड्रायर करने से भी बाल खराब हो जाते हैं बालों की उप्री लेयर क्यूटिकल बालों की रक्षा करने के साथ उसकी शाइनिंग बनाए रखती है लेकिन ख्रतिग्रस्त बालों में क्यूटिकल की लेर हट जाती है और बाल अपनी चमक खो देते हैं चमक खत्म हो जाने से बाल खराब, बेजान और निस्क्रिय हो जाते हैं ख्रतिग्रस्त बालों का रख रखाव साब्धानी पूर्वक करना चाहिए मसलन ऐसी स्थती में कुछ दिनों के लिए चोड़े दातों वाले कंगे का इस्तिमाल करना चाहिए खास कर जब बाल गीले हो अगर बाल बहुत रुखे हैं तो हफते में कम से कम दो बार नारियल तेल को गर्म करके बालों की जणों से लेकर सिरे तर्प लगाएं गर्म पानी में तौलिया डाले वा उसे अच्छे से निचोड़ कर पगड़ी की तरह सिर पर लगाएं पांच मिनट तक रहने दें और इस क्रम को कम से कम पांच बार दोहराएं इसके बाद बालों में उंगलियों की मदद से हलके हलके सकुरलर मसाज करें जिससे रक्त संचार सुचारू हो सके पूरी रा तेल को लगा रहने दें और अगली सुबह किसी अच्छे हरवल शैंपू से धो लें याद रखिए बालों को अधिक गर्म पानी से न धोएं बालों को सुखाने के लिए तोलिये को सिर पर बांद ले ताकि पानी अवशोशित हो सके बालों को प्राक्रितिक और पर सूखने दें बालों की चमक वनर्मी बरकरार रखने के लिए कंडीश्टर वसीरम का इस्तिमाल करें बाल नाजुक फैबरिक की तरह होते हैं और इनकी कोमलता के साथ देखबाल करनी चाहिए इसके आलावा भी तमाम तरीकिये हैं जिनसे बेजान बालों को चमकदार बनाया जा सकता है मसलन ग्रीन टी भी बालों के लिए लाबदायक है इसी तरह बीर से भीरूखे बालों में चमक आती है बीर में थुड़ा नइम्बू का रुपय मिला कर इस से बालों को धोएं वह अंत में साधे पानी से बालों को धोएं